हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग करने जा रहे हैं बेसिक कंसेप्ट से related case laws. CA final के स्टडी मैट से ये केस लॉज हम कर, कवर करेंगे। तीन केस लॉ इन्होंने दिया है। पहला ये बेसिक कंसेप्ट से रिलेटेड है। इसका मतलब ये हुआ कि आ, जैसे पहला केस लॉ अगर हम लेते हैं तो इसमें डिस्कशन है एसएससी ने कुछ रिसीट ली है, क्या ये रिसीट कैपिटल नेचर है या ये रेवेन्यू नेचर है। केस लॉ को शुरू करने से पहले मैं थोड़ा सा आपको इंट्रोडक्शन दे दूं। जैसे कोई भी रिसीट अगर रेवेन्यू नेचर का होगा तो उसकी टैक्सेबिलिटी निश्चित है, एक्सेप्ट की एग्जम्पशन ना दी गई हो उसे सेक्शन 10 में, अगर वो रेवेन्यू रिसीट है तो। रीजन क्या है सर? अगर आपके पास कोई रेवेन्यू रिसीट है तो वो सैलरी हेड में जा सकता है, अगर सैलरी में नहीं चार्ज हुआ तो हाउस प्रॉपर्टी, अगर वो बिजनेस से रिलेटेड है तो बिजनेस, कैप गेन में पॉसिबल नहीं है revenue receipt, otherwise other sources में वो टैक्सेबल हो ही जाता है, क्योंकि अदर सोर्सेज रेजिडुअल मेथड को फॉलो करता है जो बचे हुई इनकम है। लेकिन इसके लिए रेवेन्यू नेचर का होना जरूरी है। अगर आपकी रिसीट जो आप प्राप्त कर रहे हो वो कैपिटल नेचर है तो फिर वो टैक्सेबल सिर्फ और सिर्फ तभी होगा जब किसी चार्ज में वो फंसेगा। चार्ज कहने का मतलब सैलरी में सेक्शन 15 में अगर वो कवर्ड हो रहा हो, हाउस प्रॉपर्टी के सेक्शन 22 में वो कवर्ड हो रहा हो, पीजीबीपी के सेक्शन 28 में कवर्ड हो रहा हो, या कैपिटल गेन 45 में, या अदर सोर्सेज के 56 में कवर्ड हो रहा हो। अदर सोर्सेज में भी कुछ कैपिटल रिसीट को लिया गया है, लेकिन कैपिटल रिसीट को टैक्सेबल करने के लिए लॉ मेकर को उस रिसीट को कहीं मेंशन करना पड़ेगा, अदरवाइज वो बच जाएगा। तो जैसे पहला केस है वो कैपिटल रिसीट है या रेवेन्यू रिसीट है, इसके ऊपर डिस्कशन है। अगर वो कैपिटल रिसीट है तो बच सकता है, वो टैक्सेबल हो भी सकता है, बच भी सकता है। रेवेन्यू रिसीट है तो टैक्सेबल हो जाएगा। उसी तरह हम दूसरे केस लॉ पे जब आएंगे तो यहां डिस्कशन किया हुआ है कि एसएससी ने कुछ एक्सपेंडिचर इंक्लूड किया है, बिजनेसमैन है, खर्चे किए हैं, तो बिजनेसमैन अगर रेवेन्यू नेचर का खर्चा करेगा, बिजनेस से रिलेटेड है, तो सेक्शन 37 में वो फॉल करके पी एंड एल में डेबिट किया जा सकता है। या तो कोई सेक्शन उसके लिए बनाया गया हो सेक्शन 30 टू 36, और अगर नहीं बनाया गया हो तो 37 में अगर वो बिजनेस नेचर है, इलीगल नहीं है, रेवेन्यू नेचर है, तो वो वो पी एंड एल में डेबिट हो सकता है। लेकिन अगर कैपिटल नेचर आप इनकर्ड करते हो तो उसके डेबिट करने के लिए पर्टिकुलर सेक्शंस होना जरूरी है, जैसे डेप्रिसिएशन या जैसे सेक्शन 30 से 36 के अंतर्गत कुछ कैपिटल रिसीट कैपिटल नेचर के एक्सपेंडिचर को भी कवर किया गया है कि कैसे उसे अमोर्टाइज करेंगे पी एंड एल में। तो इस केस लॉ में डिस्कशन है Honda Honda cell car India limited में।
कि क्या ये जो खर्च किया जा रहा है ये रेवेन्यू नेचर है या कैपिटल नेचर है। अगर कैपिटल नेचर है तो फिर वो पी एंड एल में डेबिट होगा या नहीं, ये डिस्कशन है। आप कह सकते हो कि सर ये तो बिजनेस प्रोफेशन के चैप्टर में आना चाहिए। Basic concept इसलिए क्योंकि हमें रिसीट की पहचान होनी चाहिए, एक्सपेंडिचर की पहचान होनी चाहिए कि खर्चा रेवेन्यू नेचर है या capital nature, receipt revenue nature है या कैपिटल नेचर। तीसरा जो केस लॉ, हम केस लॉ करेंगे डिस्कस। तीसरा जो केस लॉ है ये, इसे हम, अ, I F O S के हेड में भी कर सकते थे कवर, लेकिन मैंने <clears throat> CA FINAL के स्टडी मैट जो CA इंस्टीट्यूट से निकाला हुआ है 2022 का है ये, 2022 का, तो उस स्टडी मैट को बेस लिया है, इसलिए जो भी केस लॉ जिस भी चैप्टर में है मैं उसके साथ पढ़ा रहा हूं। हालांकि इसे हम अदर सोर्सेज में भी पढ़ सकते थे। सेक्शन 68 के ऊपर ये बेस्ड है, 68 जो कहता है कि अगर कैश क्रेडिट एओ ने आपके बुक में पकड़ लिया है तो वो आपसे एक्सप्लेनेशन मांगेगा, और अगर आपने सेटिस्फैक्ट्री एक्सप्लेनेशन नहीं दिया है एओ को, अगर एओ को आपके बुक में कैश क्रेडिट मिल गया तो वो आपसे एक्सप्लेनेशन मांगेगा, और अगर आपने सेटिस्फैक्ट्री एक्सप्लेनेशन नहीं दिया तो वो आपकी इनकम में ऐड हो जाएगा। और जब 68 में कवर्ड हो रहा है कुछ, तो एक तरीके से वो क्या बना है, ब्लैक मनी, जिसके ऊपर टैक्स का रेट भी 30% लग जाता है, सरचार्ज भी फिक्स्ड है। तो सेक्शन 68 पर यह बेस्ड है। ये आप इसे टैक्स रेट में भी पढ़ सकते थे, I F O S में पढ़ सकते थे, लेकिन इसे हमने यहाँ कवर किया है। जैसा मैंने आपको बताया कि CA FINAL स्टडी मैट को बेस लेकर मैं चल रहा हूँ। तो तीन केस लॉ है, जल्दी जल्दी हम कंप्लीट करेंगे। नंबर 1 पर है Saurashtra cement limited, supreme court 2010। पहले भी आपको मैं बता चुका हूं केस लॉ की सीरीज में कि पूरे फैक्ट्स देना पॉसिबल नहीं है, तो स्टडी मैट में भी पूरा फैक्ट नहीं है, उन्होंने क्रक्स में दिया है। जहां मुझे ज़रूरत होती है मैं केस को स्टडी करता हूं और आपके लिए फैक्ट जितनी हो सके जो आपकी ज़रूरत पूरी करे वो फैक्ट मैंने यहाँ पर प्रेजेंट किया है। फैक्ट क्या है देखिए, एसएससी सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग का काम कर रहा है। एसएससी का काम है सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग करना। तो जो सीमेंट मैन्युफैक्चर होता है उसके लिए प्लांट की जरूरत है जिसमें वो मैन्युफैक्चर होकर सीमेंट बनेगा। एसएससी ने सप्लायर से कॉन्ट्रैक्ट किया कि आप हमें, हमें सीमेंट प्लांट तैयार करके सप्लाई करो। सीमेंट प्लांट खरीद रहा है एसएससी सप्लायर से। सप्लायर के साथ अग्रीमेंट हुआ कि आप सीमेंट प्लांट हमें, अ, दोगे और एक पर्टिकुलर स्टिपुलेटेड टाइम जो अग्रीमेंट में है उस टाइम के अंदर ही आप डिलीवर करोगे तैयार करके।
यहां तक कि अग्रीमेंट में यह भी लिखा था कि अगर आप उस टाइम पीरियड में नहीं दे पाए तो सप्लायर को 0.5% ऑफ प्राइस, सीमेंट प्लांट, अ, असेंबल्ड होता है एक तरीके से, मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊं तो सीमेंट प्लांट जो है वो असेंबल्ड होता है, तो सप्लायर से ये अग्रीमेंट था कि आप सीमेंट प्लांट असेंबल्ड करो और जो हिस्सा असेंबल्ड नहीं हो पाया है पर्टिकुलर स्टिपुलेटेड टाइम में, तो उस हिस्से की जो प्राइस है उसका 0.5% पर मंथ के हिसाब से आप हमें पे करोगे। ये पेमेंट क्या है, एक तरीके से लिक्विडेटेड डैमेज के लिए पे करना है, जो हमें नुकसान हुआ आपने टाइमली डिलीवर नहीं किया, इसके लिए आपको पे करना है। तो ये अग्रीमेंट में मेंशन था, अग्रीमेंट के अंतर्गत ये हुआ। ये तो था अग्रीमेंट। फिर क्या हुआ, सप्लायर ने प्लांट के कुछ पार्ट पर्टिकुलर टाइम पर डिलीवर नहीं किया और उसके प्राइस का 0.5% पर मंथ के हिसाब से उन्होंने लिक्विडेटेड डैमेज पे कर दिया। एसएससी के लिए ये जो पेमेंट है वो रिसीट बन गई। एओ ने कहा कि इस रिसीट को हम टैक्सेबल करेंगे। कहाँ टैक्सेबल करेंगे? बिजनेस प्रोफेशन के हेड में टैक्सेबल करेंगे। रिसीट है तो टैक्सेबल करेंगे, ये आपके बिजनेस से रिलेटेड है। एसएससी का कहना था कि ये कैपिटल नेचर की रिसीट है और अगर इसे आप टैक्सेबल करना चाहते हो तो आपके पास एक चार्ज होना चाहिए, कहीं पर ये मेंशन होना चाहिए। तो वो कहां मेंशन है? सेक्शन 28 पीजीबीपी आप कह रहे हो, वहां देख लो, नहीं मिला। Salary house property cap gain में नहीं पॉसिबल था, तो फिर अदर सोर्सेज 56 देख लो, वहां भी नहीं मिला। तो ये कैपिटल रिसीट है और ये टैक्सेबल नहीं होगा, ये एसएससी का कहना था। कोर्ट का जो जजमेंट आया वो जजमेंट भी एसएससी के फेवर में आया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये कैपिटल रिसीट है, पहली बात तो ये कैपिटल नेचर का है, ये कैपिटल नेचर का है क्योंकि ये प्रॉफिट अर्निंग सोर्स के लिए दिया गया है और ये कैपिटल नेचर है, ये ऑर्डिनरी कोर्स का पार्ट नहीं है कि आप इसे रेवेन्यू नेचर ट्रीट करो, ये कैपिटल नेचर है। अब कैपिटल नेचर को टैक्सेबल करना है तो आपके पास सेक्शन में मेंशन होना चाहिए, वो सेक्शन में आपके पास है नहीं, इसलिए ये capital receipt not chargeable to tax होगा। अब मैं आपको इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूं इससे रिलेटेड। 2010 का ये जजमेंट है, ओके, काफी पुराना जजमेंट है। इस तरह के और भी कई सारे जजमेंट आए जिसमें बिजनेस से रिलेटेड कुछ रिसीट को कैपिटल नेचर डिक्लेयर किया गया और टैक्सेबल नहीं किया गया। 2018 के फाइनेंस एक्ट में उन सभी डिसीजन को ओवर रूल किया गया। 2018 के फाइनेंस एक्ट से वो सारे डिसीजन ओवर रूल कर दिए गए। सेक्शन 28 क्लॉज 2 सब क्लॉज ई में कैपिटल नेचर के कंपनसेशन, जैसे ये लिक्विडेटेड डैमेज है, कंपनसेशन को कवर किया और कहा कि ये हर हाल में पीजीबीपी माना जाएगा। यहां तक क्लियर हो गया। सेक्शन 28 Clause two sub clause E inserted by, मतलब सेक्शन इंसर्ट नहीं हुआ है, सब क्लॉज ई इंसर्ट हुआ है फाइनेंस एक्ट 2018 से। और बहुत सारे केस लॉज जो कैपिटल रिसीट डिक्लेयर कर रहे थे और टैक्सेबल नहीं कर रहे थे, उन सबको नलीफाई कर दिया। ठीक है, यहां तक कि वैसे ये डिस्कशन अभी करने का पार्ट नहीं है, यहां तक कि, अ, सैलरी हेड में भी अमेंडमेंट किया गया कि अगर इस तरह के कैपिटल नेचर की रिसीट एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड हो रहे हैं तो सैलरी में जाएगा, अदरवाइज हो रहा है तो अदर सोर्सेज में जाएगा। और बिजनेस से रिलेटेड है, एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड नहीं है, बिजनेस से रिलेटेड है तो पीजीबीपी में जाएगा। अब प्रश्न उठता है कि क्या इस क्लॉज के, सब क्लॉज के डल जाने के बाद ये केस लॉ जो सौराष्ट्र सीमेंट लिमिटेड 2010 का है ओवरराइड हो गया? देखिए, केस लॉ चाहे सुप्रीम कोर्ट का क्यों ना हो, अगर कोई अमेंडमेंट आता है तो वो ओवरराइड हो सकता है। तो प्रश्न उठता है कि क्या ये सेक्शंस, क्या ये केस लॉ ओवरराइड हो गया? अगर हो गया तो फिर स्टडी मैट में क्या कर रहा है, शायद गलती हो गई है। नहीं, ये ओवरराइड नहीं हुआ है। जरा फर्क को समझिएगा। जो क्लॉज ई जिन्होंने भी लिखा था, जिन्होंने भी लिखा था, फाइनेंस मिनिस्टर जो भी रहे थे, हम उस पर डिस्कशन नहीं करेंगे, 2018 में जिन्होंने भी इसे इंसर्ट किया था, वहां पर या तो डेलिबरेटली जानबूझकर या गलती से ये भूल हो गई है कि जो सेक्शन 28 में अमेंड किया गया है पार्ट, उस पार्ट में कुछ पॉइंट्स के ऊपर जोर दिया गया है। वो पॉइंट्स क्या है जरा देखिएगा। वो पॉइंट्स है, अगर कोई कंपनसेशन मिलता है एसएससी को, चाहे वो नेचर कोई सा भी हो, साफ-साफ लिखा है, चाहे कोई सा भी नेचर हो, रेवेन्यू नेचर, कैपिटल नेचर, फर्क नहीं पड़ता, कंपनसेशन मिलता है एसएससी को, एसएससी को कोई कंपनसेशन मिलता है इन कनेक्शन विद टर्मिनेशन और मॉडिफिकेशन, इन कनेक्शन विद, यहां आ गया मैं, हाँ जी, इन कनेक्शन विद टर्मिनेशन और मॉडिफिकेशन ऑफ टर्म कंडीशंस, या तो कोई कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट हो रहा है उसके रिस्पेक्ट में, मतलब टर्मिनेट का मतलब है कि समय पूरा करने से पहले हम उस कॉन्ट्रैक्ट को रद्द कर रहे हैं तो वो टर्मिनेट हो रहा है, या कॉन्ट्रैक्ट में कुछ मॉडिफिकेशन हो रहे हैं टर्म्स कंडीशन में और इसके संबंध में किसी को कंपनसेशन दिया गया है, वो कॉन्ट्रैक्ट बिजनेस से रिलेट करता है, तो चाहे वो कंपनसेशन किसी भी नेचर का हो, that will be taxed under the head PGBP.
लेकिन आप मुझे ये बताइए कि इस फैक्ट में, आप ध्यान से सुनिए और देखिए, इस फैक्ट में क्या अग्रीमेंट तोड़ा गया है, क्या अग्रीमेंट को टर्मिनेट करने के लिए कंपनसेशन दिया गया है? भाई अग्रीमेंट पहले से क्लियर था कि आप मुझे within stipulated time cement plant assembled करके देंगे, और अगर आपने नहीं दिया उस पर्टिकुलर टाइम में तो आपको ये लिक्विडेटेड डैमेज पे करना पड़ेगा एज पर अग्रीमेंट। तो एज पर अग्रीमेंट हमने नहीं दिया विद इन टाइम और लिक्विडेटेड डैमेज हमने पे किया है, तो क्या हमने कोई कॉन्ट्रैक्ट के टर्म्स को तोड़ दिया है? नहीं, वो तो पार्ट डैमेज आपको पे करना पड़ेगा, वो भी कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट है ना। मैंने कोई टर्म्स कंडीशन का मॉडिफिकेशन किया है, ना टर्म्स कंडीशन टर्मिनेट, ना कोई कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट किया है। तो क्या इस दोनों पॉइंट्स के बियॉन्ड चला गया हमारा ये फैक्ट? यस। क्या इस दोनों पॉइंट में कवर्ड हो रहा है हमारा ये फैक्ट? नहीं। इसलिए सेक्शन 28 क्लॉज 2 सब क्लॉज ई इस केस लॉ पर अप्लीकेबल नहीं होगा, और ये केस लॉ आज भी रेलिवेंट रहेगा जब तक कि फर्दर कोई अमेंडमेंट ना आ जाए। ठीक है, तो मैंने यहां पर मेंशन कर दिया है, however damages upon breach of contract without termination. Termination नहीं किया हमने, contract, contract within time period था, हमने उसे तोड़ दिया, विद इन टाइम पीरियड नहीं किया और उसके बदले कंपनसेशन जो लिखा है एज पर कॉन्ट्रैक्ट हम पे कर रहे हैं। तो हमने टर्मिनेट नहीं किया, हमने टर्म्स कंडीशन को मॉडिफाई नहीं। ऐसे में ये सेक्शन 28 में कवर्ड नहीं होगा। अब क्या होगा, इसको टैक्सेबल करें कि नहीं करें, डिपेंड्स। आगे मैंने ये लिखा है डिपेंड्स अपॉन नेचर। अगर रेवेन्यू नेचर है और बिजनेस से रिलेट है तो definitely it will be taxed, और अगर कैपिटल नेचर है तो ये टैक्सेबल नहीं होगा। और सिंस ये सौराष्ट्र सीमेंट लिमिटेड का जो केस है ये कैपिटल नेचर को बताता है, इसलिए ये केस लॉ अभी भी सुरक्षित है, ओवरराइड नहीं हुआ है। ठीक है सर, नेक्स्ट के, नेक्स्ट आते हैं केस लॉ पे। यहां पर फैक्ट समझते हैं क्या है। Honda steel car limited, Honda cell car limited 2017 supreme court 2017 का जजमेंट है। यहां पर थोड़ा सा टेक्निकल पॉइंट्स हैं तो समझने में आपको शायद दिक्कत आ सकती है। यहां मैं ट्राई कर रहा हूं कि आपको समझ आ जाए। मैंने फैक्ट्स को थोड़ा सा, अ, ग्राफ वाइज प्रेजेंट कर दिया है। एसएससी है और एक है हीरो मोटर, अ, जो जापान की कंपनी है, Hero Motor Corporation Limited Japan की कंपनी है। तो एसएससी इंडिया की कंपनी और जापान की कंपनी ने साथ में मिलकर एक जॉइंट वेंचर अग्रीमेंट बनाया। वो अग्रीमेंट था TCA, technical collaboration agreement. Technical collaboration agreement के अंतर्गत एक सेटअप तैयार होना था इंडिया में, इंडिया के एस, अ, कंपनी के लिए, इंडियन कंपनी के लिए, और जो जापान की कंपनी थी वो उस सेटअप से रिलेटेड टेक्निकल नो how और टेक्निकल इंफॉर्मेशन सप्लाई करेगी।
सारे सारे सेटअप से रिलेटेड जो भी टेक्निकल नो how है वो भी देगी, टेक्निकल नॉलेज भी, सपोर्ट भी, सब कुछ देगी। और इसके बदले जापान की कंपनी को इंडिया की कंपनी कंसिडरेशन के रूप में जो भी अमाउंट तय हुआ है वो पांच कॉन्टिन्यूअस इक्वल इंस्टॉलमेंट में पे करेंगे। पांच कॉन्टिन्यूअस इक्वल इंस्टॉलमेंट में पे किया जाएगा। तीसरे साल से इंस्टॉलमेंट शुरू होना था, इतना फैक्ट्स मैंने यहां नहीं लिखा। अब प्रश्न उठता है कि जो इंडियन कंपनी है वो जो टेक्निकल फी या रॉयल्टी कह लीजिए आप पे किया गया है जापान की कंपनी को इंडियन कंपनी द्वारा, क्या वो इंडियन कंपनी का रेवेन्यू नेचर का खर्चा है या कैपिटल नेचर का खर्चा है? अगर हमने किसी व्यक्ति के नो how को यूज करने के पैसे दिए हैं, टेक्निकल इंफॉर्मेशन निकालने के पैसे दिए हैं, तो ये जो पेमेंट हम कर रहे हैं ये पेमेंट रेवेन्यू नेचर माना जाएगा, तो सेक्शन 37 के अकॉर्डिंगली पी एंड एल में डेबिट हो जाएगा, या ये कैपिटल नेचर है। डिस्कशन इस बात का था। ठीक है, कोर्ट का जजमेंट है कि अगर आपने technical know how existing business के लिए लिया है, आप एग्जिस्टिंग बिजनेस कर रहे हो, उसको इंप्रूव करने के लिए कोई टेक्निकल नॉलेज शेयरिंग करवाई है और उसके लिए आपने फी पे किया है, तो that will be capital nature expenditure and allowed under section 37। लेकिन अगर आप न्यू सेटअप के लिए, न्यू बिजनेस या एग्जिस्टिंग बिजनेस में कहीं नया सेटअप आप डालने के लिए ये टेक्निकल नो how ले रहे हो, तो इसका खर्चा कैपिटल नेचर का है। फिर ये खर्चा कैपिटल नेचर में जाएगा, फिर कैपिटल नेचर में आप इसको इंटेंजिबल एसेट मान के इसके ऊपर डेप्रिसिएशन ब्लॉक में डाल सकते हो। वो मैटर करेगा कि आपने लाइसेंस कैसे ऑब्टेन किया है टेक्निकल नो how का, वो सेपरेट मैटर हो गया, पीजीबीपी के चैप्टर का मैटर हो गया। इस केस लॉ का सिर्फ इतना जजमेंट है कि ये रेवेन्यू नेचर है या कैपिटल नेचर। अगर आपने कोई कैपिटल नेचर का खर्चा किया है टेक्निकल नो how को ऑब्टेन करने के लिए, तो डेफिनेटली ये आपके ब्लॉक का पार्ट बनेगा और उसके ऊपर आपको डेप्रिसिएशन मिलेगा, तो वो सेपरेट इशू हो गया। फिलहाल डिस्कशन था कि एसएससी ने इसे रेवेन्यू नेचर मानकर पी एंड एल में डेबिट किया था, क्योंकि एसएससी का बिजनेस ऑलरेडी चल रहा था। बट केस स्टडी में, केस लॉ में कोर्ट का जजमेंट आया कि आप एग्जिस्टिंग बिजनेस के लिए ये नहीं ले रहे, आप नया सेटअप कर रहे हो उसके लिए ये ले रहे हो। तो ये नया सेटअप करने के लिए जो आपने टेक्निकल नो how या भी या फिर टेक्निकल इंफॉर्मेशन लिया है, <clears throat> सपोर्ट लिया है, ये नए बिजनेस के लिए, ये आपके कैपिटल नेचर का खर्चा बनेगा, ये रेवेन्यू नेचर का खर्चा नहीं बनेगा। ठीक है, इसके साथ इस डिस्कशन में ये भी था कि इस केस को कैसे पहचाना कोर्ट ने, वो भी लिखा हुआ है कि जैसे ही आपका अग्रीमेंट एसएससी का कहना था कि हम लोगों ने जॉइंट वेंचर किया है, तो जो नया सेटअप है ना वो जॉइंट वेंचर है। तो कोर्ट का कहना था कि ये जो जॉइंट वेंचर है, ये जॉइंट वेंचर सिर्फ दिखाने के लिए है, बेसिकली जो असली चीज है वो है अग्रीमेंट, क्योंकि जैसे ही आपका टेक्निकल कोलैबोरेशन अग्रीमेंट खत्म होगा, टर्मिनेट होगा, कम समाप्त होगा, वैसे ही आपका जॉइंट वेंचर भी खत्म हो जाएगा। तो इसलिए ये एक नया सेटअप माना जाएगा और खर्चा कैपिटल नेचर का ही माना जाएगा। ये था जजमेंट। आपको डिसीजन याद रखना है, ये जो फैक्ट्स हैं उस पर क्वेश्चन एज इट इज बनाकर दिए जाते हैं, एग्जाम, अ, फैक्ट्स को लिखकर दिए जाते हैं और फिर आपसे पूछा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट केस स्टडी, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है क्योंकि दो हज़ार तेईस चौबीस, ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर के असेसमेंट ईयर से सेक्शन 68 में अमेंडमेंट आया है और ये 68 से रिलेट करता है। तो क्या आफ्टर दैट अमेंडमेंट इस केस लॉ को हम ओवरराइड समझें? इसको भी हम आज डिस्कशन में रखेंगे। हालांकि सेक्शंस वगैरह अभी हम शो यहाँ नहीं करेंगे, ये सिर्फ केस स्टडी है, उस पर ही हमारा फोकस है। तो सेक्शन 68 आपको पढ़ के रखना चाहिए, ये सेक्शन 68 की नॉलेज होनी चाहिए। थोड़ा सा ब्रीफिंग तो कर दूंगा लेकिन थोड़ा तो नॉलेज आपको भी होनी चाहिए, तभी इसमें मजा आएगा। वेंकटेश्वर राव 2015, आंध्र प्रदेश तेलंगाना। अब ये बताइए 2015 का केस डिसीजन है और अगर आप इसकी रियलिटी देखें तो ये 93-94 के केस के स्क्रूटनी असेसमेंट के रिजल्ट का पार्ट है। मतलब ये हुआ कि स्क्रूटनी असेसमेंट 93-94 में उठाया गया था और उसको डिसीजन करके हाई कोर्ट तक पहुंचाकर हाई कोर्ट में जो जजमेंट दिया गया 2015 में दिया गया। तो थोड़ा सा तो है ही कमाल। चलिए डन। अब देखते हैं इसमें था क्या, मैटर क्या था। मैटर ये था कि एक पार्टनरशिप फर्म है, एसएससी हमारी वही है पार्टनरशिप फर्म। अच्छा, पार्टनरशिप फर्म के पास 10 पार्टनर थे जिन्होंने कैपिटल कंट्रीब्यूट किया था पर्टिकुलर, अ, टाइम पीरियड में, धीरे धीरे करके पेमेंट करके उन्होंने कैपिटल कंट्रीब्यूशन किया था। जब 93-94 में ये केस पिक किया गया तो एओ ने उस पर्टिकुलर कैपिटल कंट्रीब्यूशन पर टारगेट किया और एक्सप्लेनेशन मांगा फर्म से कि ये जो आपके बुक्स में क्रेडिट है, कैश क्रेडिट है, इसको आप एक्सप्लेन करो। पार्टनरशिप फर्म ने एक्सप्लेन किया, क्या एक्सप्लेन किया? एक्सप्लेन किया कि ये पार्टनर ने कंट्रीब्यूट किया है। Partnership firm explains that partners have contributed their capital. Partner ने भी, पढ़िएगा इसे ठीक से समझिएगा, partner have also admitted capital contribution. Partner ने भी बताया कि yes it's our capital contribution. Clear हो गया। फर्म ने बता दिया कि ये पार्टनर ने दिया है पैसे, पार्टनर से पूछा गया, पार्टनर अग्री है कि हाँ हमने ये कैपिटल कंट्रीब्यूशन दिया है, लेकिन पार्टनर ने ये पैसे कहां से आए जो आपने फर्म में लगाए, ये पैसे कहां से आए जो आपने फर्म में लगाए, उसका सेटिस्फैक्ट्री एक्सप्लेनेशन नहीं दे पाए। पार्टनर सेटिस्फैक्ट्री एक्सप्लेनेशन नहीं दे पाए कि ये पैसे आए कहां से उनके पास, फर्म के पास कहां से आए, पार्टनर से आए। पार्टनर ने एडमिट किया कि हाँ मैंने ये कैपिटल कंट्रीब्यूट किया है, लेकिन ये पैसा मेरे पास कहां से आया ये नहीं बता पाए, वो सेटिस्फैक्ट्री एक्सप्लेनेशन नहीं आया। ठीक है, एओ ने सेक्शन 68 इन्वोक किया और पार्टनरशिप फर्म के ऊपर इस कैश क्रेडिट को टैक्स किया एज ए ब्लैक मनी। भाई कैश क्रेडिट यानी एज ए ब्लैक मनी। अब प्रश्न क्या उठता है कि भाई साहब सेक्शन 68 पढ़िए और बताइए क्या ये वाकई में फर्म के ऊपर लगाया जाएगा सेक्शन 68? सेक्शन 68 में लिखा है कि अगर एसएससी के बुक्स ऑफ अकाउंट्स में, अब मैं सेक्शन 68 बता रहा हूं, सुनिएगा ठीक से। सेक्शन 68 में लिखा है कि अगर एसएससी के बुक्स ऑफ अकाउंट्स में कैश क्रेडिट पाया गया तो एओ के पास राइट है कि वो एक्सप्लेनेशन मांगे, और एसएससी ने अगर एक्सप्लेनेशन नहीं दिया, पहली बात एक्सप्लेनेशन नहीं दिया पहली बात, दूसरी बात सेटिस्फैक्ट्री एक्सप्लेनेशन नहीं दिया, यानी एक्सप्लेनेशन तो दिया बट एओ सेटिस्फाई नहीं है, तो ऐसी परिस्थिति में सेक्शन 68 कहता है कि वो आमदनी मान ली जाएगी एसएससी की, जो कैश क्रेडिट है वो एसएससी की इनकम मान ली जाएगी। ये तो हुआ सेक्शन 68। ठीक है, अब मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड में ले चलता हूं। सेक्शन 68 के सेक्शन 68 का जो मिसयूज किया गया था, उस मिसयूज के बाद सेक्शन 68 में फर्स्ट प्रोविजो इंसर्ट हो गया। मिसयूज को मैं थोड़ा सा सिंपल तरीके से बताना चाहूंगा एक एग्जाम्पल के रूप में। मान लीजिए कि प्राइवेट कंपनी है किसी व्यक्ति की और उस व्यक्ति के पास करोड़ों रुपए हैं ब्लैक में, तो उस व्यक्ति ने उस करोड़ों रुपए को 20 लोगों में बांट दिया और 20 लोगों में जो कैश बांट दिया उसके बदले उन्होंने 20 लोगों से चेक ले लिया। 20 लोगों में कैश बांट दिया और 20 लोगों से चेक ले लिया। कैश उतना बांटा गया कि अगर उसके ऊपर टैक्सेबिलिटी की भी जाए तो टैक्स जीरो आए। अगर उसके ऊपर टैक्सेबिलिटी की भी जाए तो टैक्स जीरो आए। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं आज के दौर में हम एग्जाम्पल लेते हैं कि चार लाख रुपए किसी व्यक्ति की इनकम है तो उसके ऊपर हम टैक्स निकालेंगे, अगर रिबेट वगैरह लेस करेंगे तो कुछ भी नहीं बचेगा। उस जमाने में जो भी रहा था उस अकॉर्डिंगली 20, 25, 50 लोग जितने भी उनको बन पाए, जितनी भी इनकम थी उसके हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट करना था, सब में डिस्ट्रीब्यूट करके उनसे उन्होंने चेक ले लिया, यानी काला पैसा दिया और चेक में पैसे ले लिए। चेक में जो पैसा लिया वो व्यक्ति वो अपने लिए नहीं, वो वो कंपनी के नाम पर शेयर एप्लीकेशन मनी या शेयर अलॉटमेंट, इस तरीके से उन्होंने पैसे लिए। ये पहले करते थे लोग, चलता था, गड़बड़ था। अच्छा, आपको पूरी बात सुननी पड़ेगी, नहीं तो समझ नहीं आएगा। चलिए ऐसा हो गया। फिर क्या होता था, मतलब ये तो हुआ चोरी। अब चोरी के अलावा देखिए इस इसमें कितना सीना चोरी भी है। जब असेसिंग ऑफिसर कंपनी को कहता था कि भाई ये इतने पैसे तेरे पास कहां से आए, शेयर एप्लीकेशन मनी में इतने पैसे खड़े हैं, एक्सप्लेन कर, तो वो उन सभी व्यक्तियों का जिन जिन से उन्होंने पैसे लिए थे उन सब का नाम, उन सब का पासबुक का फोटो स्टेट, बैंक बैंक डिटेल, सब कुछ तमीज से स्टेपल्ड करके बढ़िया से दिखा के पकड़ा देता था एओ को कि साहब ये है सारे सोर्सेज, ये लोग हैं, इनका नाम ये है, इन्होंने ये बैंक की डिटेल आपको मैं दे रहा हूं, पासबुक की डिटेल दे रहा हूं, ये इन्होंने हमें पैसे दिए हैं और ये बिल्कुल सेटिस्फैक्ट्री एक्सप्लेनेशन मान लिया जाएगा। ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, चलिए मान लिया गया। अब एओ उन व्यक्तियों के पीछे पड़ रहा है कि भाई तेरे पे पैसे कहां से आए। तो अब देखिएगा कहानी क्या है। कंपनी कहती है उन सभी व्यक्तियों से, वो कंपनी के पीछे का जो बंदा था जिसके पास ब्लैक मनी था, उनने सबसे कह रखा था कि तुम्हें चिंता नहीं करनी, अगर एओ कहता है, एओ पूछता है कि ये पैसे कहां से आए, तो साफ साफ कह दीजिएगा कि ये पैसे कहां से आए हम नहीं बताते, आपको जो करना है वो करिए। मतलब ये हुआ कि सेक्शन 68 इन्वोक करने के लिए वो व्यक्ति पहले से तैयार है, लेकिन सेक्शन 68 किस पे इन्वोक हो रहा था? उन व्यक्तियों पर, उस इंडिविजुअल्स पे इन्वोक हो रहा था। ठीक है, बहुत सारे इंडिविजुअल हैं, 50 लोग हैं, उन 50 लोगों पर सेक्शन 68 इन्वोक हो गया। अब उस जमाने में अगर किसी के पास काला धन पाया जाता था, जिस जमाने की मैं कहानी सुना रहा हूं 2012 से पहले, तो काला धन जिन पर पाया जाता था उस उनके ऊपर स्लैब रेट से टैक्स होता था। बड़े कमाल की चीज है। काले धन पर आज 30% फ्लैट टैक्स है, बट उस जमाने में स्लैब रेट से टैक्स लगता था और जितना टैक्स आता था उसका 3 गुना पेनल्टी होता था। मतलब ये हुआ कि किसी व्यक्ति पर अगर 10 लाख रुपए काला धन पाया गया तो पहले 10 लाख पर हम टैक्स निकालेंगे, अब इसको करोड़ों को सोच के देखिए, करोड़ों रुपए है तो करोड़ों रुपए पर टैक्स निकाल दिया, मान लीजिए 20 से 25 लाख रुपए का टैक्स आ गया, तो 25-30 लाख का टैक्स बना और टैक्स का 3 गुना, यानी 30 लाख अगर टैक्स बना तो 3 गुना कितना होता है, 90 लाख, 90 लाख की पेनल्टी बनी। तो 90 और 30 कितने हो गए, 120, यानी 1 करोड़ किसी के पास पाया गया तो 1 करोड़ 20 लाख पेनल्टी और टैक्स मिलाकर है। कि वो जमाना था। अब उसी का फायदा लोग उठा रहे थे। लोग कह रहे थे कि जब उन पर हम टैक्स निकालेंगे तो वो टैक्स जीरो आएगा, क्योंकि स्लैब रेट का मजा ले जाएंगे वो, और उस जीरो का आप 3 गुना करो या 5 गुना करो, फर्क क्या पड़ता है, पेनल्टी भी जीरो आनी है। तो कहने का मतलब यह है कि उस जमाने में लॉ में जो कमी थी, पेनल्टी हम टैक्स का 3 गुना लेते थे और स्लैब रेट से टैक्स निकाला जाता था ब्लैक मनी पर। इस वजह से सब गड़बड़ हो गया, सब कुछ गड़बड़ हो गया और लोग ने इस सेक्शंस के बड़े मजे उड़ाए। सेक्शन 68 लगा दो, हमें क्या दिक्कत है, सेक्शन 68 लगा दो। ऐसे जमाने में, ऐसी परेशानी में फर्स्ट प्रोविजो इन्वोक किया गया था, इंसर्ट किया गया था इस सेक्शन में, और कहा गया था कि प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के बुक्स में अगर कैश क्रेडिट पाया गया in the name of share application money capital, और भले ही कंपनी ने बता दिया हो कि ये पैसे कहां से आए, भले ही कंपनी ने बता दिया हो कि ये पैसे कहां से आए, सुनिएगा, कंपनी ने बता दिया हो ये पैसे कहां से आए, लेकिन शेयर होल्डर अगर सेटिस्फैक्ट्री एक्सप्लेनेशन नहीं दे पाया तो यह माना जाएगा कि कंपनी ने सेटिस्फैक्ट्री एक्सप्लेनेशन नहीं दिया और कंपनी के हाथ में वो टैक्सेबल हो जाएगा। ये समाधान निकाला था उन बेईमानों को रोकने के लिए। अब जरा उसी केस को दोबारा से इमेजिन कीजिए कि अगर वो 15-50 लोग सेटिस्फैक्ट्री एक्सप्लेनेशन नहीं दे रहे हैं तो कंपनी के हाथ में यह टैक्सेबल हो जाएगा और कंपनी पर स्लैब नहीं लगता तो 30% टैक्स आएगा कंपनी पर, फ्लैट टैक्स 30%, पैंतीस परसेंट होता था उस जमाने में जब मैं बात कर रहा हूं, और उसका 3 गुना पेनल्टी। तो फाइनेंस मिनिस्टर ने फर्स्ट प्रोविजो इंसर्ट करके यह सोचा कि हमने ये सारा काम ठीक कर दिया। हालांकि उसके बाद 2012 आया, 2012 के बाद, अ, ब्लैक मनी में, अ, जो अमेंडमेंट किए गए तो ब्लैक मनी में आज की डेट में 115 बीबीई एप्लीकेबल हो जाता है और 30% फ्लैट टैक्स है। तो आज फर्क नहीं पड़ता। आज की डेट में अगर यही केस मैं दोबारा से कहूं कि फिर से एक प्राइवेट कंपनी है और शेयर होल्डर उनके पचासों हैं, जहां से 2-2 लाख 3-3 लाख रुपए आए हैं और कंपनी के पास करोड़ों रुपए आ गए हैं और कंपनी एक्सप्लेन कर रही है कि शेयर होल्डर ये रहे, बट शेयर होल्डर कह रहा है हमें कोई दिक्कत नहीं है, 68 लगा दो। तो आज ऐसा प्रॉब्लम नहीं है। आज अगर 68 शेयर होल्डर में लगता है 2 लाख रुपए पर भी, तो 2 लाख रुपए पर सीधा 30% पहले टैक्स आएगा, फिर पेनल्टी आएगी। आज 3 गुनी पेनल्टी नहीं रह रह गई, लेकिन पेनल्टी तो है, टैक्स आएगा, पेनल्टी आएगा, दूसरे कंसिक्वेंसेस है।
क्लियर है? लेकिन ये जो हिस्ट्री, हिस्ट्री आपको मैंने सुना है, इसके पीछे रीजन ये है कि हिस्ट्री में फर्स्ट प्रोविजो जो इंसर्ट हुआ था वो उसी केस को लेकर हुआ था जो केस मैं आपके सामने एग्जाम्पल बनाकर बता रहा था। लेकिन इसमें उन्होंने प्राइवेट कंपनी लिखा। अब 2015 में ये उसी जमाने का केस लॉ था, 93 94 का ये स्क्रूटनी उठाया हुआ है। उस जमाने में मैटर क्या है यहां पर, पार्टनरशिप फर्म का मैटर है। तो क्या सेक्शन 68 आप लगा पा रहे हो, जो मेन सेक्शन है, नहीं लगा पा रहे हो क्योंकि फर्म तो एक्सप्लेन कर रहा है। फर्स्ट प्रोविजो लग जाएगा क्या? नहीं, फर्स्ट प्रोविजो भी नहीं लगेगा क्योंकि first proviso specially private company के लिए, वो भी नहीं लगेगा। तो अब, अब क्या, अब कुछ भी नहीं। तो कोर्ट का यही जजमेंट रहा कि कैश क्रेडिट को आप फर्म के हाथ में टैक्सेबल नहीं कर सकते क्योंकि फर्म ने बता दिया कि ये पैसे कहां से आए। फर्म का इतना मतलब है ये पैसे कहां से आए, इन इन व्यक्ति से आए। वो व्यक्ति अगर एडमिट कर रहा है कि हां मैंने दिए हैं तो फर्म का रोल यही खत्म हो जाता है। अब आप उस व्यक्ति को पकड़ सकते हो लेकिन व्यक्ति पे आप 68 नहीं लगा पाओगे क्योंकि व्यक्ति के बुक्स ऑफ अकाउंट्स में कैश क्रेडिट नहीं है। अरे वो तो पैसा दे रहा है। इसलिए मैंने यहां पर लिख दिया however individual partner may be assessed for unexplained investment. तो कैश क्रेडिट भी ब्लैक मनी होता है, आप जानते हो, और अनएक्सप्लेन्ड इन्वेस्टमेंट भी कैश ब्लैक मनी होता है। तो ब्लैक मनी मानना ही है पार्टनर के हाथ में, तो अनएक्सप्लेन्ड इन्वेस्टमेंट के रूप में माना जा सकता है। यहां तक ठीक है। इसका मतलब यह हुआ कि आज भी ये जजमेंट बिल्कुल रेलिवेंट है फर्म के लिए। आप इसे, अ, कैश क्रेडिट नहीं टैक्स कर पा-, पाएंगे क्योंकि फर्स्ट प्रोविजो प्राइवेट कंपनी के लिए एप्लीकेबल है, फर्म के लिए नहीं है। प्राइवेट कंपनी का यहां मैटर होता, फर्म की जगह प्राइवेट कंपनी होती और पार्टनर की जगह शेयर होल्डर होता, तो फर्स्ट प्रोविजो के अकॉर्डिंग अगर शेयर होल्डर एक्सप्लेन नहीं कर पाया कि सोर्स कहां से आया तो माना जाएगा कि कंपनी ने एक्सप्लेन नहीं किया और कंपनी के हैंड में टैक्सेबल है। लेकिन यह बात प्राइवेट कंपनी के लिए, पार्टनरशिप फर्म के लिए नहीं है। ठीक है सर। अब सर आप कुछ कह रहे थे 2022 के बजट से, 2022 के बजट से असेसमेंट ईयर 23-24 ऑनवर्ड्स सेक्शन 68 में अमेंडमेंट आया है। फर्स्ट प्रोविजो जो था उसे सेकंड बना दिया गया, यानी प्राइवेट कंपनी का जो आज मैटर है वो सेकंड प्रोविजो में आपको दिखेगा और फर्स्ट प्रोविजो में कुछ और उन्होंने लिख दिया। क्या फर्स्ट प्रोविजो में अमेंडमेंट आने के बाद ये जजमेंट रेलिवेंट रह जाएगा? प्रश्न है सर। क्या है फर्स्ट प्रोविजो उसमें? अब, अब ये जो कंपनी वाला है ना वो सेकंड प्रोविजो बन गया, तो फर्स्ट प्रोविजो क्या है सर? फर्स्ट प्रोविजो कहता है कि अगर किसी भी पर्सन ने किसी भी पर्सन से लोन लिया है, बोरोइंग ली है अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में, जो कि क्रेडिट में आएगा, मतलब कैश क्रेडिट बन जाएगा, लोन या बोरोइंग लिया है, उस व्यक्ति ने जिससे लिया है लोन बोरोइंग, वो नाम पता, address, phone number, Aadhaar number सब बता भी देता है जिसने लिया है, लेकिन जिसने दिया है लोन अगर वो एक्सप्लेन नहीं कर पाया कि उसके पास पैसे कहां से आए, तो माना जाएगा कि इस व्यक्ति ने एक्सप्लेन नहीं किया और इस व्यक्ति के हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। यानी कि जो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के लिए सेकंड प्रोविजो था, सेम उन्होंने अब ऑल पर्सन के लिए बना दिया फर्स्ट प्रोविजो में। लेकिन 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 उन्होंने वहां पर लोन बोरोइंग, लोन बोरोइंग को कवर्ड किया है। और अगर हम मेमोरेंडम एक्सप्लेनिंग फाइनेंस बिल देखें तो स्पेशली उन्होंने कवर किया है लोन और बोरोइंग और लोन बोरोइंग के ही टाइप के ही नेचर का, बट कैपिटल कंट्रीब्यूशन वहां आ पाएगा डाउटफुल है। कैपिटल कंट्रीब्यूशन लोन बोरोइंग नहीं है, तो क्या कैपिटल कंट्रीब्यूशन पर आप वो अब लगा पाओगे जो अमेंडमेंट 2022 में आया? ये कहना मुश्किल है। अब देखेंगे कि क्या कोई सर्कुलर क्लैरिफाई कर दे कि other sum, loan borrowing other sum में कैपिटल कंट्रीब्यूशन भी यूज हो सकता है। अगर ऐसा कोई कह दे, सर्कुलर आ जाए या कोई क्लैरिटी आ जाए, तो हम मानेंगे कि ये केस लॉज नहीं रहा। अदरवाइज अभी भी ये केस लॉ जीवित है और रेलिवेंट है। रेलिवेंट है, आप समझ गए होंगे। फर्म के केस में ये सेक्शन 68 एप्लीकेबल नहीं होगा। हालांकि आज मैं आपको फिर से बता दे दूं कि ये झगड़े आज अगर ऐसा कोई केस फंसता है तो ये कोर्ट तक नहीं जाएगा। ये मैंने आपको बताया ना, 93 94 का केस है इसलिए कोर्ट तक गया। आज अगर ये वाला सेम केस फंस जाता है, कोई भी केस फंस जाता है एओ, तो एओ क्यों झगड़ा करेगा? आप ही सोचिए। फर्म के हाथ में टैक्सेबल करो या पार्टनर के हाथ में टैक्सेबल करो, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को सेम पेमेंट आनी है। ब्लैक मनी है, 30% टैक्स है, चाहे फर्म दे या पार्टनर दे, 25% सरचार्ज, तो सब कुछ पेनल्टी 10% है, सब कुछ सेम है, चाहे फर्म हो या पार्टनर हो, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर फर्म एक्सप्लेन कर दे और लड़ाई करेगी मेरे हाथ में मत टैक्स करना, पार्टनर के हाथ में कर देंगे, प्रॉब्लम क्या है? तो आज ये केस बहुत दूर नहीं जाता, ठीक है। तो टैक्सेबल तो ऐसा तो नहीं है मैंने ये कहा कि ये, अ, जो पूरे, पूरी कहानी आपको दिखा रहा हूं फर्म वाली वो टैक्सेबल ही नहीं होगी। मैंने कहा फर्म के हाथ में टैक्सेबल नहीं होगी, पार्टनर के हाथ में टैक्सेबल हो सकती है, लेकिन कैश क्रेडिट के रूप में नहीं, अनएक्सप्लेन्ड इन्वेस्टमेंट, क्योंकि फर्म में पार्टनर ने इन्वेस्टमेंट किया है। तो उम्मीद है आपको ये सारी चीजें समझ आ गई होंगी। और आप ये, जैसा मैंने पहले भी बोला था कि मैं इसको थोड़ा सा यहां पर आप वीडियो पॉज कर लीजिएगा और वीडियो पॉज करके इसको नोट कर लीजिए, नोट डाउन कर लीजिएगा। पहले नंबर, सेकंड, ये रहा आपका दूसरा नंबर। रुक जाता हूं, इसको आप रोक लो, ठीक है। इसके बाद ये और फिर ये आखिरी जजमेंट। चलिए फिर मिलते हैं।